तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जब आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको अपने चैनल को कैसे अप्लाई करना पड़ता है monetization के लिए। और अगर आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट नहीं हुआ है तब भी आप इस वीडियो को देख लेना, क्योंकि आपको इससे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। क्योंकि गाइस आपके चैनल पर कभी ना कभी तो एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होगा, तो उसके बाद तो गाइस आपको अपने चैनल को monetization के लिए अप्लाई करना पड़ेगा ना। तो चलिए फिर आपको बताता हूँ कि आपको अपने चैनल को कैसे monetize करना है। तो यहाँ पर जब भी आपके चैनल पर चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो जाएगा तो आपको वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अर्न के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अप्लाई क्लिक कर देना है। अप्लाई क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन स्टेप को कंप्लीट करना पड़ेगा। फर्स्ट पे आपको क्लिक करना है, उसके बाद आपको क्या करना है, टर्म एंड एक्सेप्ट करना है, ठीक है। जो भी प्रोग्राम पार्टनर प्रोग्राम है इसको एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पे आपको टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद आपको यहाँ पे मैं टिक लगा देता हूँ, उसके बाद एक्सेप्ट पे क्लिक कर देता हूँ। एक्सेप्ट पे जैसे ही क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा और आपका जो रिव्यू होगा आपके चैनल का वो फटाफट हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको सेकंड स्टेप आपको क्या करना है। यहाँ पे गाइस देखो रिव्यू बेस्ड टर्म सक्सेस हो गया ना, यहाँ पे टिक लग गया है। इसके बाद यहाँ पर सेकंड स्टेप होता है आपका एडसेंस अकाउंट। तो साथ साथ आपको यहाँ पर एडसेंस अकाउंट भी क्रिएट करना होगा। अब मैं बताता हूँ आपको एडसेंस अकाउंट कैसे क्रिएट करना होगा। इसके लिए आपको बैक कर लेना, गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना। यहाँ पे आपको यूआरएल में टाइप करना है स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम। इस तरह से आप सर्च करोगे तो आपका डेस्कटॉप मोड में चैनल ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको अर्न के ऑप्शन पे आना है। अर्न के ऑप्शन पे आओगे तो सेम वही चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ से गाइस हम क्या करेंगे, एडसेंस अकाउंट को क्रिएट करेंगे। एडसेंस अकाउंट को क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको सेकंड स्टेप दिख रहा है ना, यहाँ पर आप देखोगे sign up for Google AdSense, क्योंकि गूगल एडसेंस के बिना हम यूट्यूब पेमेंट नहीं ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे जैसे ही आप क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ से ये मतलब आपसे स्टेप टू पूछेगा, क्या आपका पहले से एडसेंस अकाउंट बना है या नहीं बना है। अगर आपका पहले से एडसेंस अकाउंट बना है तो आपको yes I have existing account पे क्लिक कर देना है, नहीं बना है तो आप सेकंड वाले पर यहाँ पर क्लिक कर देना। तो मैं यहाँ पर मेरा भी मतलब एडसेंस अकाउंट मान लो नहीं बना है तो मैंने क्या करा, यहाँ पर no I don't have existing account इस पर क्लिक कर दूंगा सेकंड वाले पे, ठीक है। आपको भी इस पर कर देना अगर आपका एडसेंस अकाउंट नहीं बना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको इधर कंटिन्यू ऑप्शन दिखेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो यहाँ पर गाइस आपके जीमेल अकाउंट पूछेगा कि आपका youtube channel किस जीमेल अकाउंट से बना है, तो आपको उसी जीमेल अकाउंट को यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। आपका कोई भी अकाउंट यहाँ पे आ सकते हैं, तो आपको जीमेल अकाउंट वाला मतलब जिससे चैनल youtube channel आपका बना है उसी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे जैसे ही आप उसको सेलेक्ट करोगे, सेलेक्ट करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है, आप गूगल एडसेंस अकाउंट यहाँ पे ओपन हो गया। और इसके बाद यहाँ पर योर वेबसाइट, योर वेबसाइट में गाइस यूट्यूब की जो चैनल लिंक होती है ना, आप यहाँ पे अपनी देख लेना, वही यहाँ पर ऐड हो जाएगी ऑटोमेटिक। ये सेलेक्ट कर लेता है आपके youtube channel की लिंक, क्योंकि गाइस मैंने आपको बताया ना आपको youtube channel का जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है वहाँ पे। तो यहाँ पर देखो गाइस youtube channel इसने मतलब ले लिया है आपका, यहाँ पर ऐड हो गया सक्सेसफुल। अब आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है get more out of AdSense. तो इस वाले ऑप्शन को आपको क्या करना है, सिंपली बस यस पे लगा देना है, ठीक है। आपको यस पे कर देना है कि आप मतलब जो जो भी मतलब जो भी एडसेंस की कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है, नोटिफिकेशन आती है, वो आप चाहते हो या नहीं चाहते हो, तो आपको सिंपली यस पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको सेकंड यहाँ पर मिलेगा कंट्री। आपको अपना जो कंट्री है, जिस कंट्री से आप रहने वाले हो उसको सेलेक्ट कर लेना। आप कोई भी कंट्री के हो सकते हो, मैं इंडिया का हूँ तो मैं यहाँ पे इंडिया से सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं जानता हूँ मेरे जो कस्ट मेरे जो भी सब्सक्राइबर हैं वो इंडिया से ही होंगे, तो यहाँ पे सिंपली इंडिया पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर आपको टर्म फिर से आपको पढ़ लेनी है और इसके बाद लिखना है, मतलब यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है yes I have read accept the agreement. Simply आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक लगना है, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करते हो उसके बाद आपके यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन होगी, कस्टमर इन्फॉर्मेशन। तो इस तरह से आ जाएगी कस्टमर इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर पेमेंट तो बाद में आप ऐड कर सकते हो जब आपके डॉलर बनने लगेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर ऑप्शन देखोगे कस्टमर इन्फॉर्मेशन। तो जो अकाउंट टाइप होता है ना, ये आपको इंडिविजुअल लगाना है, ठीक है, बिजनेस नहीं लगाना है। और यहाँ पे आपको एड्रेस है, ठीक है, नेम एंड एड्रेस। पेंसिल के आइकन पर क्लिक कर देता हूँ, हो सकता है आपका इस तरह का फॉर्म ओपन हो। तो यहाँ पर जब ओपन होगा तो आपको यहाँ पर नाम में देखो, यहाँ पर आपका जो youtube channel का नाम है ना वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेगा, ये ऑटोमेटिक उसको उठा लेगा। बट आपको youtube channel का नाम को यहाँ पे डिलीट कर देना, आपको अपना रियल नाम डालना है। पैन कार्ड पे जो आपका एड्रेस हो या आधार कार्ड पे वही यहाँ पर डालना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसको डिलीट करके उसको डाल देता हूँ। उसका उसके बाद आता है यहाँ पर सेकेंड स्टेप एड्रेस लाइन वन। अगर आपका एड्रेस छोटा है तो आप लाइन वन में डाल देना, लाइन टू छोड़ देना। अगर आपका एड्रेस ज़्यादा लंबा है तो आप एड्रेस लाइन वन में डाल देना और एड्रेस लाइन टू में भी अपना एड्रेस डाल सकते हो। और मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस, जो कोई भी यूट्यूबर जल्द नहीं बताता है, मैं आपको बताता हूँ कि आपको एड्रेस के आगे अपना मोबाइल नंबर ज़रूर देना है, क्योंकि जब एडसेंस पिन आएगा आपके घर पर, डाकिया जब आपका एडसेंस पिन लेकर आएगा तो उस जो लिफाफ होता है ना उस पर एड्रेस, यही एड्रेस उस पर छप कर आता है। तो ये एड्रेस जब छप कर आएगा तो मोबाइल नंबर भी आगे छपा होता है, उससे फ़ोन करके डाकिया आपको बुला लेगा। मेरे साथ भी यही हुआ था, फ़ोन करके डाकिया ने मुझे बुला लिया था, मैं एडसेंस पिन ले आया था। तो इस तरह से गाइस क्या होगा ना, यहाँ पे आपको एड्रेस वन एड्रेस टू अपना फिल कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सिटी जो आप किस शहर से हो अपने आप शहर यहाँ पे डाल देना है। आप आधार कार्ड लेके बैठना, उस पर जो एड्रेस वगैरह है वही सेम आपको यहाँ पे भरना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर पोस्टल कोड। अब पोस्टल कोड में पिन कोड होता है, ठीक है, आपका जिस ज़िले आपका जो भी जो आपका पिन कोड है शहर का वो आप यहाँ पे डाल देना। इसके बाद स्टेट, आप किस स्टेट के हो, उत्तर प्रदेश के हो, मध्य प्रदेश के हो, जिस स्टेट से आप लग आते हो वो स्टेट आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। इसके बाद आप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पर आपको रीडायरेक्ट कहेगा, तो रीडायरेक्ट पे आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना, ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, रीडायरेक्ट हो जाएगा। और आपको अब क्या करना है, Y T studio application open करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर किस तरह से ये दिखाता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखो sign up for Google AdSense in progress, मतलब एडसेंस अकाउंट है ना प्रोग्रेस में है और दो हफ्ते से तीन हफ्ते ये बताता है, बट ऐसा नहीं है, दो से चार घंटे भी लग सकते हैं और एक घंटे में भी कभी-कभी ये हो जाता है सक्सेस, ठीक है। आपने अगर अपना एडसेंस अकाउंट में सही से इन्फॉर्मेशन भरी जिस तरह से मैंने बताया तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, एक आध घंटे में आपका ये सक्सेस हो जाएगा।
तो फाइनली गाइस यहाँ पर मैंने थोड़ा वेट करा, उसके बाद वीडियो को स्किप किया, उसके बाद I have successful linked your AdSense account, मतलब ये एडसेंस अकाउंट ना सक्सेसफुल लिंक हो गया। तो स्टेप वन स्टेप टू सक्सेसफुल हो चुका है। थर्ड स्टेप होता है guys get review. Get review क्या होता है? अंडर रिव्यू। आपका चैनल अब अंडर रिव्यू में चला जाएगा। इसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ठीक है। यूट्यूब टीम आपके चैनल को चेक करेगी, एक दो दिन का वेट लगेगा, तो हो सकता है एक दिन में भी हो जाए। यूट्यूब टीम आपके चैनल को चेक करेगी कि आपने अपने चैनल पर किस तरह से काम करा, आपने अच्छे से काम किया है ना, आपने अपने चैनल पर यूट्यूब के गाइडलाइन के खिलाफ तो कोई काम नहीं किया है ना, ये सारा कुछ यूट्यूब टीम चेक करेगी, उसके बाद आपके चैनल को monetize कर देगी। तो अब गाइस मैं वीडियो को स्किप करूंगा। जब मेरा चैनल monetize हो गया उसके बाद you are YouTube partner program, इसके बाद इस तरह का कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब यहाँ पर गाइस आपको ऐड अपनी ऑन करनी होगी। तो ऐड ऑन करने के लिए आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले दिखेगा लेट्स गो, मतलब यहाँ पर देखो कंग्रेचुलेशन वगैरह लिख कर आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब क्या करना है, आपको सिंपली monetize वाले अर्न के ऑप्शन पर फिर से क्लिक कर देना है। अर्न के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हो, ठीक है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर get started. Get started guys आपको जो है ना, ये आपको ऐड सेलेक्ट करनी है, अपनी जो ऐड लगानी है वो लगानी है। तो आपको गेट, गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर फटाफट क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आएगा टर्न ऑन। टर्न ऑन पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक छोटी सी आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट कर लेनी है, एक्सेप्ट, ठीक है, और नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद गाइस यहाँ पर देखो ऐड का जो पॉपअप है ना वो ओपन हो गया है। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर all of my existing video, तो ये ऑप्शन बहुत अच्छा आ गया, पहले ये नहीं हुआ करता था। अब इस ऑप्शन से गाइस आप ऑल जितनी भी सारी आपकी पुरानी वीडियो है ना, इसको सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, monetize ऑल पे क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होगा गाइस, आपकी जितनी भी वीडियो है ना सारी monetize एक बार में ऑन हो जाएगा। पहले ऐसा नहीं होता था, जब मेरा चैनल monetize हुआ था तो उसके बाद मैंने क्या करा था, मैंने सारी वीडियो को टिक लगाया था, उसके बाद मैंने monetize ऑन पर क्लिक करके सारी वीडियो को monetize ऑन किया था। लेकिन अब ये फीचर अच्छा है, इससे आप गाइस सारी वीडियो को एक बार में monetize कर सकते हो और आप अपने youtube channel से आप पैसे कमाने के लिए तैयार हो। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आज की वीडियो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन जितनी भी मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल Subscribe करके साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों को भी जरूर भेज देना जिनका चैनल अभी तक monetize नहीं हुआ है। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ।